So our question is match list first with second. तो ये लिस्ट वाले काम हम ऑलरेडी पहले भी कर चुके हैं। तो यहाँ पर आपको चार क्वांटिटी है और चार डायमेंशन है। अब देखो तुक्का कैसे लगाते हैं, समझना बात को। आपके यहाँ पर चार में से एक में देखा है ए इनवर्स, ध्यान से देखो तो ए इनवर्स मतलब कब आ रहा है, ये करंट का होता है ना डायमेंशन ए, तो ए इनवर्स मतलब ये कहीं करंट में जा रहा है, करंट मतलब इलेक्ट्रोस्टैटिक। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक इनमें से कौन सा है जो इलेक्ट्रोस्टैटिक है? तो इलेक्ट्रिक फील्ड ही तो है बस ओनली, बाकी कोई सा है क्या? ये तो सब तो मैकेनिक्स में जा रहे हैं, ये थर्मो में जा रहा है। तो ये एकमात्र इलेक्ट्रिसिटी का है और ये भी इलेक्ट्रिसिटी का है, यानी ये तो इससे ही जाएगा। अब जब आप वहाँ देख रहे हो तो सी का फोर्थ और सी का फर्स्ट बस यही चल रहा है। तो सी के फोर्थ में दो ऑप्शन थे, तो दो ऑप्शन तो वैसे ही कट गए। अब इसको तो आपको सॉल्व करने की जरूरत भी नहीं है, मगर फिर भी मैं सॉल्व करके बता दूंगा, यानी दो ऑप्शन कैसे एलिमिनेट हुए ये मैंने सिखाया अभी तक आपको, ठीक है। अब चलो देखते हैं प्रेशर ग्रेडियंट। तो प्रेशर ग्रेडियंट क्या होता है? ग्रेडियंट मैंने आपको समझा दिया है बेटा, आपको दो ग्रेडियंट मिलेंगे फिजिक्स में, एक तो मिलेगा प्रेशर ग्रेडियंट, एक मिलेगा पोटेंशियल ग्रेडियंट। तो ग्रेडियंट का मतलब होता है कि इसकी रे-, किसी भी चीज़ की रेट निकालना विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, यानी आपका प्रेशर ग्रेडियंट क्या हो जाएगा आपका D P by D X, और दूसरा आता है आपका पोटेंशियल ग्रेडियंट, वो हो जाएगा आपका D V by D X. ये भी जब आएगा तब बता देंगे। तो प्रेशर ग्रेडियंट क्या हो जाएगा बेटा अपना, तो प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स डिवाइड बाई एरिया, यानी फोर्स का M L T minus two, ये आपको रटा हुआ होना चाहिए, डिवाइड बाई एरिया यानी एल स्क्वायर। एक्स भी है तो इसका एल यहाँ लग जाएगा, एल से एल खत्म हो गया तो ये M L minus two T minus two, तो ये M L minus two T minus two कहाँ आ गया आपका, थर्ड में। बस हो गया क्वेश्चन सॉल्व, इसे ज़्यादा करना भी नहीं है। बाकी दो तो मैं बताऊंगा इसे क्योंकि मेरा काम है, बाकी अगर आप ऑप्शन देखेंगे तो ये आंसर आ चुका है आपका, ठीक है। अब है दूसरा एनर्जी डेंसिटी, तो ये एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो आपने जो डेंसिटी अभी तक पढ़ी है वो है आपकी mass density, because mass divide by volume. तो किसी भी चीज़ की आप डेंसिटी निकालोगे तो उसको आपको वॉल्यूम से डिवाइड करना है। Force density, force divide by volume, potential density, potential divide by volume, तो energy density, energy divide by volume. बात समझ में आई? तो एनर्जी डेंसिटी क्या होगा बेटा आपका, energy divide by volume. Energy का डायमेंशन वही होता है जो वर्क का होता है, तो वर्क का भी आपको याद रहना चाहिए, एम एल स्क्वायर टी का पावर माइनस टू, और वॉल्यूम का हो जाएगा बेटा आपका एल क्यूब, ये एल स्क्वायर से ख़त्म हो जाएगा तो बचेगा आपका M L minus one T का पावर माइनस टू। तो ये कहाँ मैच कर रहा है बेटा अपना, सेकंड में, तो सेकंड तो सेकंड पे ही जाएगा।
इलेक्ट्रिक फील्ड का अपन लास्ट में सॉल्व कर लेते हैं। तो लेटेंट हीट क्या होता है बेटा आपका? लेटेंट हीट का फॉर्मूला होता है आपका एम इंटू एल। ये एल जो है आपकी वो लेटेंट हीट होती है, ठीक है। सो क्यू होता है आपका हीट, एम मास है, एल लेटेंट हीट। तो एल क्या हो जाएगा आपका Q divide by M. Q energy है, इसका मतलब ये हो जाएगा M L square T minus two divide by mass का एम ही होगा। एम से एम खत्म हो गया तो एम का पावर जीरो, एल का पावर टू, टी का पावर माइनस टू, एम का पावर जीरो, एल का पावर टू, टी का पावर माइनस टू। तो ये मैच करेगा अपना फर्स्ट से, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड अब निकाल लेते हैं। अब इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है देखो, समझो बात को। तो नॉर्मल ट्वेल्थ के इलेक्ट्रोस्टैटिक का पहला ही टॉपिक होता है, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड में यही चीज़ है। तो पहला टॉपिक नहीं, मतलब कूलम्ब्स लॉ के बाद तो इंपॉर्टेंट टॉपिक यही है। तो अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसमें मैं अगर पॉजिटिव चार्ज रखता हूँ तो इस पर फोर्स लगेगा F is equal to Q E इधर की तरफ, और नेगेटिव चार्ज रखता हूँ तो वही F is equal to Q E इधर की तरफ लगता है। ये तो बात पक्की है। यानी आपको F is equal to Q E formula याद रखना है इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए। तो इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा आपका force divide by charge, force का dimension M L T minus two और चार्ज का डायमेंशन ए टी। तो ये हो जाएगा आपका एम एल टी का पावर, ये टी का पावर ऊपर गया तो माइनस वन, टी का पावर माइनस थ्री और ए ऊपर गया तो ए का पावर माइनस वन। तो ये तो सिंपल था ही सही, उसमें तो कोई दिक्कत थी नहीं, वो तो मैं चेक करना भी नहीं था, ठीक है, वो तो मैंने बता दिया, ठीक है। तो यही आपका आंसर होगा, फर्स्ट का थर्ड, सेकंड बी का सेकंड, सी का फोर्थ एंड डी का फर्स्ट, ठीक है।